सुप्रभात। Prisha IAS coaching Karol Bagh New Delhi की तरफ से आपका स्वागत है। ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेस चल रही है। ऑनलाइन के लिए आप प्ले स्टोर से हमारा Prisha IAS app download करें और इंटीग्रेटेड कोर्स प्री मेंस और इंटरव्यू IAS और पीसीएस का ज्वाइन करें। जस्ट 15-20 मिनट में मैं आपको एक नए आयाम की तरफ ले चल रहा हूँ। काफ़ी डिमांड आ रही थी कि साहब समझ में नहीं आता कि कौन सा अखबार पढ़ें, कितना पढ़ें, कैसे पढ़ें, इतना लंबा चौड़ा होता है, कुछ समझ में नहीं आता। तो मैंने सोचा कि इस पे आपको एक पहला डेमो वीडियो मैं बताऊं। हिंदी भाषी छात्रों के लिए भी मेरा सुझाव रहेगा कि वो बाकी अखबार हिंदी के जो पढ़ रहे हैं वो यथा संभव धीरे धीरे इंग्लिश के अखबार हिंदू की तरफ बढ़ें, द हिंदू। वो इसलिए क्योंकि हमारा अनुभव है, हम लोग पढ़े हैं, छः जगह सेलेक्ट हुए हैं, सो और आज भी इसकी रिलेवेंस मैं देख रहा हूँ कि हिंदू का जो आर्टिकल्स है वो स्टैंडर्ड बनाए हुए है और वो काफ़ी न्यूट्रल है। बाकी अखबारों में ये बात नहीं है, पहली बात। तो हिंदू आप हमारे साथ पढ़ें, तीन चार सौ रुपया मार्केट में खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, सात सौ पचास रुपया मंथली पे हम सब्सक्रिप्शन दे रहे हैं ऑनलाइन। और आप मेरे साथ आधा घंटा खर्च करिए, पूरा अखबार की समीक्षा जो काम की चीज़ है मैं बता के आपको वो कर दूंगा, आप हिट कर दूंगा, जिससे आपको टाइम ख़राब होने की संभावना ख़त्म हो जाएगी। जो लाइब्रेरी में इधर उधर बैठ के दो घंटे आप अखबार पढ़ते हैं, वो टाइम कंजम्पशन हम आधा घंटा कर देंगे और आपको ये पता चल जाएगा कि उससे आपको फ़ायदा क्या होना है आज के अखबार से। अदरवाइज़ आप कटिंग करते रहेंगे अननेसेसरी, उसको यूज भी नहीं कर पाएंगे कि कैसे करना है। इसमें दो चीज़ तीन चीज़ मैं बता रहा हूँ कि पूरे अखबार में काम की चीज़ कितनी होती है और उसका क्या इस्तेमाल होगा वो आप समझ लीजिए। पहला इस्तेमाल होगा कि हम क्या पढ़ें, व्हाट पढ़ें क्या, यही नहीं पता चलता, बीस पच्चीस पेज का अखबार होता है। दूसरा कि हम कैसे पढ़ें, क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें और कितना पढ़ें, हाउ मच। और इसके बाद ये तीन चीज़ें आपको पता चल गई कि क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें और कितना पढ़ें। तो इन सब पढ़ने के बाद इसका इस्तेमाल कैसे करें।
क्या पढ़ें, कितना पढ़ें और कैसे पढ़ें, ये सब जानने के बाद ये ज़रूरी है कि उसका यूज कैसे करें, how to use that assignment, how to use that articles, how to use that editorial, और उसको क्या करंट अफेयर्स में ही खाली करें क्या? नो। तो यूज जो होगा इतना जानने के बाद आपका यूज होगा करंट अफेयर्स में, एक पहला। दूसरा कि हर सब्जेक्ट के G S one two three four जितने सब्जेक्ट है, एस ए से लेकर के ऑप्शनल कंप्लीट एसे राइटिंग से लेकर के सीधे इंटरव्यू तक पहुंच जाइए और अपनी बौद्धिक क्षमता का परिमार्जन, refinement of your intellectual property, it is already invested in that situation. तो क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, कितना पढ़ें, इसके बाद उसका यूज कहाँ करें, तो करंट अफेयर्स में यूज होगा पहला। दूसरा कि इसके जितने आर्टिकल्स होंगे हर सब्जेक्ट के ओरिएंटेड, वो सब चीज़ें जो है वो उस, उस सब्जेक्ट में जाके फिट करेंगे हम, तब हुआ आपका कंप्लीट पढ़ाई का मतलब, अदरवाइज बेकार है। और अगर आप इसको पढ़ के ऐसे यूज नहीं करेंगे तो बुरा मत मानिएगा, आपका आंसर राइटिंग जो हर सब्जेक्ट का होगा, चाहे वो जी एस वन हो, जी एस टू हो, जी एस थ्री हो, जी एस फोर हो, एसे हो और इंटरव्यू हो, तो ये सब जगह यूज आएगा। और कैसे यूज आएगा वो हम बताएंगे। और अगर इसको ऐसे कनेक्ट नहीं करिएगा, in that situation you will not score higher and higher. आप सब्जेक्ट के बहुत ज्ञाता हो सकते हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटी, लेकिन एग्जामिनर चाहता है कि आज की पर्सपेक्टिव में जो सरकारी डिसीजंस हैं उसको भी आप इनकॉर्पोरेट करके आंसर लिखें। तो ये पर्पस है। अब आगे चलिए, अब आगे क्या है कि इसमें क्या और कितना पढ़ें और कैसे पढ़ें, तो ये छांटना बहुत ज़रूरी है। ये आपसे छांटने में, आपको सॉर्टिंग करने में प्रॉब्लम आएगी, तो हमारे साथ जुड़ेंगे तो ये सब चीज़ें आधे घंटे में आपका खेल ख़त्म हो जाएगा। चौबीस घंटे में आधे घंटे आप हमारे साथ जुड़िए, बाकी हम बता देंगे कि कैसे करना होता है। आगे चलिए, तो अब आपको अखबार मिल गया। अब अखबार में देखिए कितनी सारी बातें हैं। ये देखिए, Supreme Court majority ruling finds no flaw in दो हज़ार सोलह डिमोनेटाइजेशन प्रोसेस। अब ये बीत गई, बात गई, अब इसकी बहुत रिलेवेंट नहीं है, बात ख़त्म हो गई। अब उस पर सुप्रीम कोर्ट पाँच में से चार जजेज ने कहा कि साहब वो ठीक था, सरकार की प्रक्रिया थी। पहली बात है जिसने केस दायर किया वही बेकार केस दायर किया, तो ये अब रिलेवेंट नहीं है आपके लिए। ये डिमोनेटाइजेशन ख़त्म हो गया और सुप्रीम कोर्ट के व्यू से भी कुछ खास नहीं निकला, तो इसलिए ये न्यूज़ बेकार है आपके लिए। आगे चलिए, अब ये देखिए, taking to the skies from tribal heartland, ये बेकार है। टेम्पल इन तमिलनाडु विलेज, ये बेकार है। RBI had seen note ban as an opportunity, कोई मतलब नहीं है। सिक्स किल्ड एज टेररिस्ट बेकार है। मैन्युफैक्चरिंग एंड्स 2022 ऑन हाई नोट, थोड़ा सा काम का है लेकिन बहुत मतलब का नहीं है। ऐसे ऐसे तमाम काम की चीज़ें आपको आगे मिलेगी। आगे चलिए पेज नंबर छः, Bhagavad Gita is spiritual medicine for stress youth in digital Ramnath Kovind, बेकार है, कोई मतलब नहीं है। Madras high court underline the difference between substitution and modification, बेकार है। मैन एंड सन अरेस्टेड बेकार। पेंशन अदालत बेकार। आगे चलिए, ये हेडलाइंस है, बाकी इसको जिसको जरूरत है खोलेंगे। चेन्नई मेट्रो कुछ नहीं, फुटफॉल ऑफ सिक्स करोड़ कम्यूटर कम्यूटर कोई मतलब का नहीं है, ये भी डीएम को बेकार है। Doctor get ten year jail raping colleague बेकार है। Missing children and industry trust बेकार है, ये भी बेकार, ये भी बेकार, ये भी बेकार। अब आप पूछेंगे आप कौन से ज्ञानी है कि आप कह दे रहे हैं बेकार है, वो मैं बताऊंगा क्यों कह रहा हूँ। This is experience nothing else. तो ये देखिए इसमें जो है बहुत कुछ काम का अभी तक तो नहीं मिला, एक काम का चीज़ मिल गया इसमें। Omicron sub variant B F point seven not identified in any sample in Tamil Nadu so far. तो बी एफ पॉइंट सेवन ये लेटेस्ट वर्जन है ओमिक्रॉन का, प्री में आ सकता है ये ये इतना ही काम का है इसमें, नाम नाम ध्यान रखना। तो ये सब चीज़ें जो है न्यूज़ में है लेकिन कोई मतलब की नहीं है। अब आप सीधे आ जाइए इसके एडिटोरियल पे। अब देखिए एडिटोरियल जो बहुत लोग कहते हैं एडिटोरियल पढ़ना चाहिए, तो पढ़ने के लिए एडिटोरियल में क्या है ये देखिए। Overly deferential on Supreme Court judgment on demonetisation, वही कोई मतलब का नहीं है। Slow and steady on the return of, ये भी कोई मतलब का चीज़ नहीं है। इसमें जो मतलब का चीज़ है वो मैंने सॉर्टिंग किया था, ये एक काम का चीज़ मिल गया। Power roller coaster on Maoist and UML से शेयरिंग पावर इन नेपाल, ये इंडिया और नेपाल के रिश्तों के बारे में है, इसको थोड़ा पढ़ सकते हैं।
ये देखिए, ये सबसे काम का चीज़ ये खुल गया। ये इतने में से ये सबसे बड़ा काम का चीज़ है, on the rejection of Bilkis Bano review plea. ये बड़ा काम का है और ये आपको जनरल करंट अफेयर से लेकर के और पॉलिटिकल साइंस में काम आएगा और इंटरव्यू में भी काम आएगा, ध्यान रखिएगा। ये बहुत बड़ा डिसीजन दिया है। तो ये question, questionable refusal on the rejection of Bilkis Bano review, review plea, देखिए क्या लिख रहा है। अब इसको मैं बताता हूँ क्यों ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। पूरे अखबार में एक चीज़ काम का अभी तक दिखा है। अब देखिए इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है। सुप्रीम कोर्ट हैज़ डिक्लाइन, ध्यान दीजिए मेरी बात को, to review its May 2022 order holding that the Gujarat government is the appropriate government to decide on the premature release of 11 convict serving life term. अब आप देखिए कि ये क्वेश्चन जो आया है पीसीएस में, मुझे ध्यान है, उसमें लिखा है कि संविधान में मौलिक अधिकार आपको एक हाथ से दिया गया है और दूसरे हाथ से छीन लिया गया है। दूसरा कि मौलिक अधिकारों पर किसी भी तरीके का प्रतिबंध डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूप से लग सकता है, ये शासन और सरकार की नीति के संगत है। अब देखिए इसमें क्या किया, सुप्रीम कोर्ट तक ने कह दिया कि जो बिल्किस बानो का केस हाई, हाई कोर्ट वहाँ चला बॉम्बे, और सरकार ने जो ग्यारह कन्विक्ट को छोड़ दिया, उसकी सिफारिश गुजरात ने किया, वो ग्यारह कन्विक्ट जो है वो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, मतलब गवर्नमेंट की आलोचना अब आप नहीं लिखेंगे कि गुजरात गवर्नमेंट ने गलत रिकमेंडेशन करके ग्यारह दोषियों को सज़ा जो है कम करा के माफ़ करा दिया। अब आप नेगेटिव लिखेंगे तो वो आपके खिलाफ चला जाएगा अगेंस्ट, क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है कि वो सही हुआ। तो अब आप बिल्किस बानो केस में एक नया एंगल आप जोड़ेंगे अपनी आलोचनात्मक परीक्षण में कि इसको सुप्रीम कोर्ट ने भी वैध माना और सही माना, इसमें कुछ भी गलत नहीं है, और गुजरात गवर्नमेंट अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट है इस डिसीजन को लेने के लिए। अब आप सोचिए पॉलिटिकल साइंस या करंट अफेयर्स में क्वेश्चन अगर बिल्किस बानो आता है और अगर आपने ये लिख दिया तो ट्वेंटी थर्टी परसेंट जंप आप ले जाएंगे दूसरों से। तो ये एक डिसीजन जो है इसमें बेहतरीन है जो सुप्रीम कोर्ट का है। इसको पूरा पढ़ सकते हैं, मैं पूरा नहीं पढ़ूंगा, लेकिन ये सबसे ज़्यादा काम का है।
दूसरा देखिए, एक को एक ये आर्टिकल अच्छा है, it is crucial for India to embrace multi domain operation. ये डिफेंस का जो चैप्टर है आपका जी एस थ्री में, ये उसके लिए बेस्ट है। ये ये देखिए, ये सबसे बेहतरीन है। Preventing animal cruelty is a duty of the state. आप जानवरों की भी, इस पर एक पेटा एक्ट है ना, prevention of cruelty of animal act, ऐसा कुछ एक एक्ट है पेटा करके। तो आप ये ये, ये सबसे बेहतरीन आर्टिकल है, इसमें एडिट एडिटोरियल है, इसको देखिए। राज्य की क्या क्या ड्यूटी है उस ड्यूटी लिस्ट में ये भी आता है। तो पूछ देगा कि क्या पशुओं के साथ निष्ठुर व्यवहार करना, cruelty against animal is justifiable, और हु इज व्हिच स्टेट या which organisation is responsible for establishing this act. कौन जिम्मेदार है कि जानवरों के साथ जो है निष्ठुर व्यवहार, क्रुएल्टी व्यवहार न हो, तो इसके लिए राज्य जो प्रांत है, स्टेट है, उसकी ड्यूटी है। Soon a constitution bench of the Supreme Court of India deliver its verdict on the validity of Tamil Nadu's law permitting the practice of Jallikattu. ये देखिए, ये जल्लीकट्टू अक्सर आता रहता है, वहाँ जानवरों को तंग करते हैं, कुछ ऐसा फेस्टिवल है लोकल, तो ये इसके ऊपर है। अब ये क्या करेगा कि प्री में पूछ देगा, मेंस में पूछ देगा कि ये ड्यूटी किसकी है, और आर्टिकल 21 के तहत ये देखिए।
आर्टिकल 21 जिसमें आपको जीने की अधिकार है और गरिमापूर्ण जीवन का अधिकार दिया हुआ है, उसी में ये दिखा रहा है none of the guarantee contain in part 3 of the constitution which deals with fundamental rights are explicitly conferred on animal. Article 14 right to equality and article 21 right to life are based on person. अब आप देखिए इसको कैसे उसने जो है वो किया है। Until now we have generally understood person to mean human beings or in some cases association of human beings such as corporation, partnership, trust and the like. No doubt some of the directive principle of state policy and the fundamental duties contained respectively in part 4 and 4A of the Constitution reflect a responsibility placed on the state and on human beings to protect and improve the natural environment, but these are unenforceable obligations. मतलब राज्य के डीपी में इन्फोर्सेबल तो कोई भी नहीं है डायरेक्टिव प्रिंसिपल। तो ये जो है ये क्या कहना चाह रहा है कि जैसे मानव का अधिकार है, <laughs> मौलिक अधिकार, वो ऐसे ही राइट एनिमल्स को भी है भाई। Therefore, when effort, efforts to legislate on animal welfare were first made, they did not emanate as much out of belief that animals were vested with the rights of the rights as they did, did from a more elementary ethical percept that our collective consciousness ought to make it clear that it was morally wrong to inflict unnecessary pain and suffering on animals. तो कहने का मतलब यह है कि एनिमल राइट्स एंड सेफ्टी पे जो, जो डिसीजंस हैं वो बड़े काम का है और इसको अपडेट रखना पड़ेगा आपको, ड्यूटी है स्टेट की। तो इस तरीके से आपको पूरे अखबार में हम बताएंगे कि क्या चीज़ें ज़रूरी है और क्या चीज़ ज़रूरी नहीं है और उसका कितना इस्तेमाल जो है आप कहाँ करेंगे। और ये काम आपका हम आधे घंटे में करके ख़त्म करेंगे, क्योंकि आपको ज़्यादा टाइम ख़राब करिएगा इसमें तो मिलेगा कुछ नहीं, उल्टा नुकसान ज़्यादा होगा। ये देखिए rethinking the Muslim law of inheritance, इस पर भी कुछ आ रहा है, ये भी अपडेट करना पड़ेगा आपको।
तो कहने का मतलब ये 22 पन्ने के अखबार में आपके लिए कितना काम का चीज़ है वो मैंने बताने का प्रयास किया। अगर आप ऐसे चूज अपने से कर लें तब तो अच्छी बात है, लेकिन मेरा मानना यह है कि आपके लिए ये दिक्कत करता है, टाइम ख़राब करता है और चीज़ों को जो है आपको सही तरीके से इस्तेमाल करना नहीं सिखा पाता। ये देखिए, पब्लिक डिबेट ऑन प्राइवेसी, ये बहुत काम का है। प्राइवेसी शब्द जो है आपको बार बार फंडामेंटल राइट में चला जाता है। इसको खोलिए ज़रा, ये देखिए, ये आ गया India's new DPDP, digital personal data protection bill. बिल्कुल नया है, अभी कम समय अभी संसद में पेश हो रहा है, इस पे कानून बनने की बात हो रही है। अब आप देखिए कि जो हम फंडामेंटल राइट की बात कर रहे थे प्राइवेसी का, उस प्राइवेसी को ये हनन करेगा। अब आपका क्वेश्चन आएगा कि भारत के संविधान में मौलिक अधिकार पे क्या-क्या लिमिटेशंस है, क्या-क्या सीमाएं हैं, और ये आप लिखेंगे नहीं क्योंकि आपको तो पता ही नहीं है क्या पढ़ना था। तो ये पढ़ना था जो आपने पढ़ा नहीं। ये देखिए कितना खतरनाक है ये, ये पूरी भारत की जनता का भूत और भविष्य लिख देगा। ये कह रही है सरकार कि आपका जो डाटा है हम प्रोटेक्ट करेंगे। <laughs> ये वही सही है, जैसे हम आपसे कहें कि अपने बच्चों को दे दीजिए, हम उसको पढ़ाएंगे लिखाएंगे, घर पे रखेंगे और ले आके यहाँ मेड का काम करवाने लगे। झारखंड, बिहार, बंगाल से बहुत बच्चे बच्चियाँ आती हैं दिल्ली में, जो ये कह के लाया जाता है कि तुमको बढ़िया काम दिलाएंगे, और उन सबको सफाई वफाई में लगा देता है सब। तो ये भाई बहुत खतरनाक बिल है, इसके बारे में पूरा पढ़ना पड़ेगा। हमने पढ़ा है, इसमें दिया है कि एक डिजिटल पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन के लिए एक जो है अथॉरिटी होगी, वो अथॉरिटी देखेगी और वो अथॉरिटी हमारी नहीं होगी, प्राइवेट होगी। अब ध्यान दीजिए, सरकार कह देगी हमने थोड़ा ना किया, वो तो प्राइवेट बॉडी है, वो तुम्हारा डाटा कलेक्ट कर रहा है, उस पर वॉच रख रहा है। तो ये डाटा प्रोटेक्शन बिल जो है इसके बारे में दो तीन बातें यह है कि इसमें डाटा का कलेक्शन कैसे होगा, कौन उसको जो है रखेगा, आप कीपिंग कौन करेगा, और कौन मिसयूज नहीं करेगा, ये कौन गारंटी लेता है। सरकार तो कहती है हमें क्या मालूम, फलाने अदानी जी अंबानी जी टाटा को दिए थे।
खैर वो तो एक अलग चीज़ है। आप इसको एग्जाम से कैसे जोड़िएगा, ये मैंने बताया कि ये देखिए मौलिक अधिकारों पे हनन है, प्राइवेसी पे, जो आपका सबसे संविधान की आत्मा कही जाती है। अब एक क्वेश्चन आया कि एक हाथ से मौलिक फंडामेंटल राइट दिया संविधान ने, दूसरा हाथ से छीन लिया, छीन लिया ना, तो आप इसको वहाँ यूज करेंगे। तो इसमें मेन एक पॉइंट ये था। दूसरा इसमें एक पॉइंट और है कि आपका जो इकोनॉमिक सिस्टम है देश का, वो कौन कितना कमा रहा है, कौन कितना खर्च कर रहा है, ये सारे डाटा सरकार को मिल जाएगी। क्योंकि आप एमएमटी से कराएंगे, चाहे गोई बीबो से कराएंगे, चाहे डायरेक्ट कराएंगे, सारे डाटा उसके पास चला जाएगा। और इससे सरकार को क्या फ़ायदा होगा? सरकार को सबसे बड़ा फ़ायदा आप लिखिए कि इसको लाने से, भाई बुराई तो हमने कर दिया कि साहब मौलिक अधिकार का उल्लंघन होगा। अब देखिए जो लोग टैक्स चोरी करते हैं और साल में नए नए गाड़ियां खरीद लेते हैं, महंगी महंगी कारें, महंगी महंगी कार खरीद लेते हैं, साल में कई टूर कर देते हैं अब्रॉड, तो उनका डाटा सरकार के पास रहेगा। एक्सप्लिसिटली तो पूछेगी ना कि तुमने टैक्स तो जीरो दिया था, इनकम दिखाए थे साढ़े चार लाख, और दो तुम हवाई यात्रा किए हो विदेश का जिसमें खर्चा आया आठ लाख, तुमने पच्चीस लाख की गाड़ी खरीदी, कैसे खरीदी? तो आप फेसबुक पे डालिएगा ना, टेलीग्राम पे डालिएगा, तो सरकार को पता चलेगा कि अब आप दुबई गए थे दस दिन के लिए घूमने, तो सरकार जो है आपको पकड़ेगी, कहाँ से पैसा लाए, क्वेश्चन पूछ सकती है, पूछेगी ही कि आपने टैक्स डिक्लेयर किया तीन लाख या दस लाख, और दस लाख का तो तुम टूर करके आ गए। तो सरकार को क्या फ़ायदा है? टैक्स कलेक्शन, टैक्स चोरी को रोकना, वो सरकार को फ़ायदा होगा। तो अगर इकोनॉमिक्स में घुस गया ये, अगर इकोनॉमिक्स में क्वेश्चन आता है कि आय कर की चोरी या आय कर का कलेक्शन कम होने के पीछे क्या कारण है, सरकार को डाटा ही नहीं है। और इसको कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं? ऐसे इम्प्रूव करेंगे। तो अब आप कृपा करके समझ गए, आधा घंटा होने जा रहा है कि पूरे न्यूज का हमने जो है एक दिन का सारा एनालिसिस बता दिया कि क्या चीज़ पढ़िएगा और कैसे पढ़िएगा और उसका इस्तेमाल कहाँ करिएगा। पढ़ना लिखना समझना तो आसान है, लेकिन उसका इस्तेमाल बड़ा कठिन है। तो ये आपको बताऊंगा कि कैसे पढ़ें, हाउ, वाट, क्या पढ़ें और कितना पढ़ें, हाउ मच, और उसको कैसे यूज करें।
तो आप समझ गए होंगे कि आप इस तरीके से पता नहीं करते हैं कि नहीं करते हैं, मुझे तो नहीं लगता, क्योंकि अगर आप पढ़ते भी होंगे तो उसको करंट अफेयर्स तक ही रह जाते होंगे। उसको आंसर राइटिंग में लिंक करने की बुद्धि तो मुझे लगता है पाँच एक आध परसेंट लोगों में विकसित हो गई हो जो बार बार एग्ज़ाम दे रहे हैं, लेकिन जो न्यू कमर्स हैं उनको तो बिल्कुल आइडिया नहीं होगा कि साहब इस चीज़ का इस्तेमाल जो आप बता रहे हो ये तो मज़ा आ गया, और मेरा स्कोर इसीलिए बढ़ेगा क्योंकि हम अपडेट्स लिखेंगे अपने आंसर को। और ये कुछ नहीं, पढ़ लिए एक बार तो ध्यान रहेगा, हमको तो ध्यान रहता है, तो क्वेश्चन में आप उसको समेट दीजिए। तो समराइज करते हैं, रोज़ आधा घंटे इस पर क्लास लेंगे, और इस क्लास को ज्वाइन करने के लिए ऑनलाइन आप ऐप पे जाइए और वहाँ पे ये सब क्लास मिल जाएगी। तो अंत में मैं ये बताना रिव्यू करना चाहूँगा कि what is the take away, क्या लेके जा रहे हैं आप। तो वही कि हाउ, कैसे पढ़ें, क्या पढ़ें और कितना पढ़ें, हाउ मच, और इन सब पढ़ाई पढ़ने के बाद इसका यूज कहाँ करें, कब करें और कैसे करें। तब आपको आएगा दस में हाईएस्ट सात आठ नंबर। अब आप सोचते हैं ना कि सिलेक्शन क्यों नहीं होता, इसीलिए नहीं होता है क्योंकि 95% तो मेजोरिटी सिर्फ पढ़ती है, किताब पढ़ती है, मार मटेरियल है, इतना मटेरियल फ्लोरिश कर रहा है बाज़ार में कि पागल हो जाएगा आप। वो हम ही हैं जो सिर्फ कहते हैं कि एक एक किताब हर सब्जेक्ट पे पढ़िए, सिर्फ सिर्फ एनसीईआरटी पढ़िए, प्लस हमारी क्लास और कोचिंग पढ़िए, और गारंटी के साथ कि टू थर्ड से ज़्यादा क्वेश्चन प्री मेंस में नहीं आया तो पैसा वापस। और कैसे स्कोर हाई होगा ये मैंने बताया, पता नहीं पहले से आप कितना जानते थे। इस क्लास को ज्वाइन करिए, ऐप डाउनलोड करिए, Prisha IAS ऐप, और वहाँ से जो है इसको एक्सेस करिए। ग्यारह बजे क्लास ये रहेगी हमारी, ग्यारह साढ़े ग्यारह के बीच में। तो thank you, thank you very much. और दूसरी क्लास शुरू करते हैं, बस दो मिनट ब्रेक लेकर के फिर आते हैं अपने इकोनॉमिक्स पे जो हमने शुरू किया था। कहीं मत जाइएगा, आते हैं ब्रेक के बाद within a five minute. Thank you, thank you very much.